नमस्कार और आप देख रहे हैं Pal Pal. चुनावआचारसंहिंता के बीच में हरियाणा सरकार ने गरीबों को सस्ते दामों पर प्याज देने का आदेश दिया। डीसी ने कहा कि डिपो पर राशन कार्ड के साथ मिलेगा प्याज। जनता को राहत देने के लिए लिया गया यह फैसला। Pal Pal फतेहाबाद से राजेश भांबू की विशेष रिपोर्ट। चुनावआचारसंहिंता के बीच में हरियाणा सरकार ने गरीबों को सस्ते दामों पर प्याज देने का आदेश दिया है। डीसी ने कहा है कि राशन डिपो से मिलेगा सस्ता प्याज। उन्होंने कहा कि ये हरियाणा सरकार की तरफ से आदेश दिए गए हैं। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए मीटिंग में प्रधान सचिव राजेश खुल्लर की ओर से पूरी जानकारी दी गई है। राशन डिपों पर बीपीएल एवं एपीएल परिवारों को दिया जाएगा सस्ता प्याज। सस्ते प्याज उपलब्ध करवाने को लेकर के सभी जिला को सभी अभी डिटेल मिलनी बाकी है। जैसे ही डिटेल मिलेगी सस्ते प्याज उपलब्ध करवाने का काम शुरू कर दिया जाएगा। आपको बता दें कि प्याज की कीमत 76 रुपये प्रति किलो के हिसाब से पहुंच गई है। बीजेपी सरकार के 75 पार के नारे को अभी देर है, मगर महंगाई में प्याज ने पहले से छलांग लगा दी, यानी वो 75 पार पहुंच गया है। 35 रुपये किलो के हिसाब से मिलने वाला प्याज अब haryana के राशन डिपो पर मिलेगा। आम जगह इसका रेट 76 रुपये प्रति किलोग्राम है। इस संबंध में प्रधान सचिव राजेश खुल्लर ने एक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए सभी जिला डीसी की मीटिंग लेकर के निर्देश जारी किए हैं। सस्ते प्याज को उपलब्ध करवाने संबंधी इन आदेशों को किसी भी तरह से चुनावआचारसंहिंता की उल्लंघना के सवाल पर डीसी ने कहा कि यह फैसला आम जनता को राहत देने के लिए लिया गया है। खाद्य एवं आपूर्ति विभाग के मुख्यालय की ओर से लिखित आदेश भी जारी किए गए हैं। इसमें कहा गया है कि 2 अक्टूबर को सस्ता प्याज मिलना शुरू हो जाएगा और 24 शहरों में 7 लाख लाभार्थियों को इसका लाभ भी मिलेगा। यानी 76 रुपये किलोग्राम वाला प्याज अब 35 रुपये किलोग्राम मिलेगा डिपो पर। आप देख रहे हैं Pal Pal की ये विशेष रिपोर्ट।
सर, एक प्याज का बड़ा मुद्दा चला हुआ है, तो आदेश आए हैं कि प्याज जो है बीपीएल परिवारों और उनको राशन डिपो पे उपलब्ध करवाया जाए।
हम्म हम्म। देखिए, इलेक्शन कमी अभी क्योंकि हमारे पास अभी हमें ये है कि जो हमारे चुनाव हमारे जो प्याज हैं उनकी जो रेट है काफ़ी ज़्यादा हो गई है और वो लगभग 76 तक पहुंच गई है। हमारे यहाँ जो अभी रेट है वो 42 है और इसी के अंतर्गत माननीय प्रधान सचिव ने एक मीटिंग ली, वीडियो कॉन्फ्रेंस ली थी, जिसके अंतर्गत उन्होंने इस तरह का आम जनता को प्याज के से बचाने के लिए, महंगाई से बचाने के लिए उसमें एक योजना है जिसके अंतर्गत उसकी डिटेल्स आनी है और उसमें जल्द से जल्द जितने भी जिला लेवल पे उसमें राशन डिपो के माध्यम से प्याज डिस्ट्रीब्यूट होंगे और उसकी रेट फिक्स करके वहाँ दे दी है।
सर, एक ये था इसमें कि आदेश जो है ये 25/9/2019 को आए हैं, तो क्या ये मॉडल ऑफ कंडक्ट का उल्लंघन नहीं है कि प्याज वाला आदेश जो है सर बाहर?
कौन नहीं, इसमें आम जनता को राहत देने के लिए किया गया है और उसमें अब डिटेल्स जो आनी है वो हमारे पास आनी।
ठीक।